स्वागत और विशीश तो और ते उना दर्शकांद जड़े पिछले वार साडेनाड जुड़े सी लड़ी वार प्रोग्राम है अगला हिसा जड़ा है गाई एपिसोड दो आज जसी पार दो लेके हाजर हो हैं ओही गेस्ट ओही मेमान ओही वेला है गाई ओही मेरी स्मूची टेक्निकल टीम है कि एक कॉंटेंट वखर है इसलिए वार असी गल की ती कि देस बढ़ा है इसी कि पलस टू भी ए तो बात बच्चा की कर दा है एक थे नौकरी कर देया है बपार विजनस कर देया है वदेश जानन वास्ते केड़े केड़े रसते हों इने सब पहला सानू वीजा लञान पहनता है जिस देश देश देविच जानने है उते सानू ठग गया जानना है गया कंसल टेंट दो ऑरा ओठे होन तक बरत असी पके भी हो जानने है सैटलमेंट जड़ी है कि यह प्लान से नू नहीं दिते जानने आज जसी दो देशां वारे तिन वारे निज इस पर शर्दाव पूरिया करो तो अनोने दे देने नहीं दूआनी उत्थ होना काम होनद और तो अड़ा काम होनद है सेट्लमेंट देवेच असी तो अनुटेच दे सकने और तुसी सिख सकने समाज तो तो मैं मैं मेरे नाल वेस्ट नाथ नॉबर सिness तो जिस्लीन बबाव सुआद अहीं उड़ा कै शुट हो और रखे जड़ा है का तिस्ट विडियो रहीं तर साहरे हैं सी अंसर घड़ा करेंगा प्रदीव द्लबाद दवेस्ट लगांगे कि एक छोटे दोसर रुपिया दिन वैस्टमाइट नाल तुसी गैरा हजार सपांसो सब्सक्राइब बचा सकते हूँ, 800 रुपिया बचा सकते हूँ, वो कि किमें बचा सकते हूँ, कि वीडियो तो अनुदर सारी है कि कि आइटास आए मैंने इल्सक्राइब रूओकश हो रहे हैムिक रातृओ इस फेश्ची के आप खएमागी शक्राइब देशस्न काुट्राइब!" और तुन एक काम कर तुना IELTS टेस्ट है रियलिटी आलीटी आलीटी टेस्ट वो से रोगा और इसके सिर्फ कायों से दो सॉर्पे होगा और यह डिपी और बिटिश काउंसे दिवारा सेटिफाई इस होगा और तुझे तुरा लेवट भी पदा लगजेगा कि तुन कहां सें यहां आपने सही सुना वेस्टन और सीज ओर्गनाइज करने जारा है आइस रियल्टी टेस्ट जोगी थर्ड जून दोजास तारा दिन सनिवार सुबह 10 बजे वेस्टन और सीज के वेंडू में होगा अंबाला सीटी में जिसमें IDP BC Certified Tenor होंगे साथ साथ में BC British Council के Officials भी होंगे उसी environment में सारी चीज आपको दी जाएगी जो real actual paper में होता है तो दोस्तो आपने अपने टाइम वेस्ट नहीं करना है थर जून दोजास तारा दिन सनिवार आपने याद लखना है BC IDP Certified Tenor प्लस में British Council के Officials वेस्टन और सीज के Venue में होंगे जहां आपको IDP और BC Test Venue की तरह real IELTS environment में लेगा So come we are waiting for you as the dates will be closed by 1st of June So try to come as soon as possible because we have a limited seats waiting for you So my friend I hope that the children have a good thing that you can do your own examiner खुद एक्जामीनर हो तुसी तो अड़ेल एक महौल पैदा कीता जा रहे हैं एन्वायरमेंट है गाए पेपर दा बेंच मारकों में जा है गाए सारी यहां सो हुलताओं में मिलेंगी हैं दोसर प्रेद वेच तो अनुझ जड़ा है गाए पता लगसा गए तो उसी किते खड आप एक्जाम जड़ाइगा बुक कर वालो कमजोरो हो और संटर दाने संटर नोफ बदानाम करना है वेस्टर्ण जड़ाइगा ऊपर दखाना नीए एक सोशल कॉज़ेज़ है जिस तहँ आपने पैसे भी बचाऊंगे समां भी बचाऊंगे और सिद्धे रस्ते तुरपा यह इसलिए क्योंकि आपको जब अगर अगरोर जाना है किसी डेवलोप कंट्री में चाहिए हो कैंडा है चाहिए उसके लिया चाहिए निजलेंड यूए से है यूरोपियन कंट्री में भी मोस्ली आज की डेख मैं आइस नहीं तो चाहिए चाहिए तो मोस्ली मेजर कंट्री में आपको आइस चाहिए तो यह टेस्ट हमने इसलिए रखा है ताकि आप अपनी 11,800 रुपे जो फाइनल एक्जाम की फीसे वो बचास को 200 रुपे आपने पे करने है थर्ड जून दिन सनिवार अंबाला सिटी वेस्ट मोशीज के ओफिस में बेटेस काउंशल के ओफिशल परसन होंगे जो यह आपका टेस्ट लेंगे आइस रियाल्टी टेस्ट जिसमें रीडिंग राइटिंग लिसनिंग स्पीकिंग यह सारी क सारी टेस्ट बेटेस काउंशल के अफिशल परसन के ठूए होगी और यहाँ पर आईडिप और बेटेस काउंशल के ट्रेंट ट्रेंट ज़ूर भी होंगे तो सेम एक्जाम, सेम महाँल, नर्वसने साथ की इससे खतम हो जाएगी और फाइनल एक्जाम का महाँल होगा आप को पता लग जाए जो आपका हववा फियर है ना वो खतम हो जाएगा इस टैस्क को देने के बाद इस बात की गरंटी जरूर है कि जो आप फाइनल एक्जाम जब भी देने जा रहे हो बेटेस कंसल आड़ी पीगा तो आपका स्कोर एटोमेटिकली आएगा डिजन बियांड इ आप अपना रिष्टेशन करा सकते हैं तीन तारीकों हम एक टैस्स करने जा रहे हैं सात तारीकों आपका रिजल्ट डिक्लीर होगा तो इसमें बिसीज के जो फेकल्टी होंगी एड़ी फेकल्टी होंगी वह आपको गाइड करेंगी प्लस में अंडर दा सुप्रवीजिन पिछले हफ्ते दा शो जड़ा हैगा, डेट पाके यूट्यूब ते चेक कर सकते हो, जिदे विचे कैनेडा और अस्ट्रेलिया दे विचे चीटिंग के में हों दिये, केडिया फिस्सा किते किते जन दिये, केडिया स्टेज जन दे पर डाकुमेंट्स लग देने, उदे बार सब्सक्राइबत संसेयर हो, जिदे बार इने, किते ऐसे चीटिंग तौने बार यहां पर अगर आप सिक्से के माझने दखे अना बच्छे दरदर पटकरेने, किसे ने घैक़े जरू बेज ता किसे ने लगी बैजता, किसे लिचेesta हमें ने लस्ट प्रफाइब हो, जिदे सब्सक्राइब कर दो एक वीजा निकल रहा है अगर आप शाड़े 5 बेंड पे हो और CBC बोर्ट से हो तो चलो फिर भी चांस बनते हैं लेकिन अगर पंजाब बोर्ड है और हर्याना बोर्ड है तो शाड़े 5 बेंड पे बोल जाओ भीया एक वीजा निकल रहा है हां किसी और स्टेट से आप हो चाहिए माचल है यूपी है राजस्तान है और कोई दिल्ली का बोर्ड है तो डेफिनेटली साड़े 5 बेंड पर अपनी फाइल लगा सकते हो लेकिन हर्याना पंजाब और साड़े 5 बेंड पे फाइल मत लगाना बलकि यह रियल्टी टेस्ट हो रहा है इसमें आईए उसमें बैठो एक बार पता लगेगा कि आप कहां प्रेंड करते हैं सिक्स बेंड भी आएंगे न्यूजिलेंड मैं इस करके कह रहा है कि कहीं बच्चें दे साड़े 5 बेंड रहे हैं जाने नमबर पंजाक आया परसेंट आए जिननों ऑस्ट्रेलिया ने भी कबूल नी करना जिननों कैनेड़ा ने भी वीज़ा ने लेना ओ नीज़िलेंड वाल तो और देने उननों भी पैकज बेचा जाना है परदीज मैं स्वाल दा जो आप अड़ेते चाहूंगा दो में देशाच फीस बात देविक जानती है एक्थे भी पैकज बेचे जान देने सेविस फीस आई ट्वंटी एई पी आउन तो पहला फेर भी बच्चा एक लगखर पे देविक आ जाना है क बंदे ने स्टूडेंट्स ने लगने उसके आट दस हैं तो उसने 14 15 16 बेने हैं और ये कोन आते हैं एक तु जिनके अंदर फियर है जिनके दिमाग में बिठा दिया जापा है कि तेरा वीजा नहीं लगना वो रिसके नहीं कोशिश करते हैं जिसके वाइस फॉंट्स नहीं लगना तीर चाहरमिते हैं खराबाया ये खरावर Whoo वो बैका लेते हैं पंदजी नहीं है थो हता यहीं होता यए भी आंड एपको बनाएंगे सब्सक्रां करें चागरेजाई में इस तरक kyla चाहे बहला के शहरी आचि भुस्ट नियां है थिक भी लुस्ट थैज़ार्य चा यूसे हरे कंटी में बैका के ऐसे स्टूडेंट्स को मिलब हलाल किया जाता है और उनसे पैसे लोटे जाते हैं और सरे एक सचा ही मैं बताना चाहूँगा जो आज की डेट में हमारी इंडस्ट्री में हो रही है कुछ परसंट कंसर्टेंट है जो बच्चे का बईूसे बना रहे हैं उसके वीजा लगा के कुछ कमा रहे है लेकिन मिजियोर्टी कंसर्टेंट्स की आज की डेट में मार्केट में ऐसी है क्योंकि खर्चे तो पहुँ ज़गा है चैशे मोहाली है चैशे चंडी गड़े कि आपकी शल्री तब जस्टिफाई होगी जब इतने लाग्का मुझे बिजनस दोगे वो लड़की जो काउंसलर है वो कैसे देगी वो अपनी जोग बचाने के लिए अपनी इंसेंटिवस कमाने के लिए बच्छों को जूट बोलेगी कि आपका वीजा आ जाएगा पांच ब इसे बंदे कमा रहे हैं जो बड़ी बड़ी गड़ियों में गूंग रहे हैं जो वीजे नहीं लगवाते रिश्यूज कराते हैं डेर दो लागर बे बच्छे से खागते हैं और उनना को ज्यादा जान देने जो कि कि साथे पंच बैंडने चाप ने पर्सेंटेज लो है उ अपना लुजिलेंड दी और युएसे कैसा देश है जड़ा नीट एंड क्लीन है कि सारा कुछ अड़ाबाद दी जाना करना है चोटी चोटी फीसां जानी है जिदो के सेविस फीस अमशी फीस या इड़ा आई टवन्टी फीस है इना दे नाम बे उपर किड़ा शोशन हो रहे हैं के एक लाखर पे देविच बच्चा लेंड़ाबाद देखिए पहली बात अप्लिकेशन फीस कुछ कोलेज की नहीं होती आई टवन्टी की फीस होती है आई टवन अच्छा क्या है एक जाता है यह जाता है आपके फ़न नहीं है आप हम करा देंगे लाखर प्या उसका ले लेकते हैं फिर शेविस फीश फीश अपना 200 डोलर है बता ही 500 डोलर जाती है क्योंकि आज कर देट में खाववा ना हर किसी अपास क्रेट कर तो है निए तो है नही एक पास क्रेश को खेंगे क्रेट काड क्या जितना यह का नहीं है न तो यह ज़िए पोल लेना कुछ तो इसतर आप लाग बोली में वह जो कि पर चप की आखर आप हो एखली चपा जिन्दकी चाहर चीज़ा जिनदगी में हमेशना रोड पहनें सब तो पहला तक पैन खाता बेंक चिखो ले ओदे विच तनखा खेती बाड़ी दे पैसे एक पॉइंट मैं दवारा बोल रहा है कि खेती बाड़ी दे पैसे वे चेक रही होने चाहिए नहीं ता ही वो जस्टीफाई बोन के जिना था बिजनस है बपार है कावबबार है आई टीर पर नहीं पासपोर्ट बनाना के रूटीन दिया है चीज़ा बना के रखो जिदो किसे तुसी एजेंट को जाओंगे एजेंट बीजा बाड़ा जांटनी में गल कर रहा है कि बार बैठे हैं उन्देने दफ्टर नदेरी सरकारी ओवी तो अच्छी चोटी चोटी चीज़ां इक परसेंट दिना जड़ा है बच्चा इस वक्त जा सकता है बहुत सरे बच्चे ने शोग देखा एक स्वाल जरूर पुछा गया कि इस वक्त जड़ा है डिगरी और डिप्लोमा ने विच की में जड़ी ही के चुवा इससी कर सकते है तर जे मतलब बैटर है जिस स्टूड डिगरी लेकर जावे डिप्लोमा तो बाद नमली जैसी देखिये था जॉब्स अन्या असी इंडिया दा वी जिह साब लाई तर डिगरी तो बाद जॉब्स जॉब्स जाब अफर नहीं कर दी जह स्टूडन ने अपना फ्यूचर बणाना एतर बैटर ऑप्शन है बैचलर उस तो बाद एक ता स्टूड्न पीयर ली भी अप्लाई कर सरदा है, ति बेटर है सेट्लमेंट ली भी ऑप्शिन, डिगरी ली बेटर ही बेटर है, सब जरूरी जंदगी दे विचे तो अड़ी लेंग्वेज अबिलिटी है, जिदो तक तो अड़ी को लेंग्वेज नहीं ह मालो तो अड़ी पीयर भी होगी प्रदीप जी, बच्चा पीयर भी हो गया कैनेड़ा दे विचे, चंगी माडी के संदुन लालो, और अंग्रेजी दे स्किल नहीं है, क्यो वो सेट्ल हो जूगा, तेखो मेरी सेट्लमेंट यहां ना, एक सिंपल वर्ड मोहती है, मैं अपन प्रदीप प्रदीप के पास, अगर इंडिया मेरे रह तो बिजनस्ता ऐसे लगता रहेगा कि इंडिया थीक लगना ही नहीं है, पहले बात तो कुमानी सकते हैं, दूसरी बात, आप पढ़ते हो नहीं, तो आपकी पढ़ाई कंप्रीट होगी, ना तो आपको प्ड़ाई कं सबसे पहले यही देखा जाता है, कि खेती कितनी है बंदे के पास, अगर इंडिया मेरे रहे तो, बिजनस कर रहा है नहीं कर रहा, और उस सबसे उपर आती है अपरोड में बच्छा कौन से सैटल है, जो बच्छा अपरोड में सैटल है, उसको रिस्ता हो जाता है, और जो अपरोड में कामियाब होना है, तो जो पेरेंस आपको देख रहे हो, पेरेंस आपको इसलिए बेज देखे हैं, कि भाईया, वो आपके पोते-पोतियों को खिलाएं, वो तभी खिला पाएंगे, जब आपकी साद्धी होगी, साद्धी जब होगी, जब सैटलमेंट होगी, अज़ बेज़ा होना तो जब शीज़ा हो जादी होगी, जब आपको इक देखे हो लोगी, पर एक चीज़ दा क्या रहे है, कि सैटलमेंट जान रिसान नो छोटा-छोटा कदम जडेत आन आल रखने पहने, वीजा इस नोटे सेटलमेंट, वीजा इस नोटे पी आर, वो ए कुछ अफवाहा हों दियाने निजिलेंड बंध हो गया उनना दा वीजा आ गया आज जी स्विट्जर लेंड दा दा वीजा बंध हो गया ओवी वीजा आ गया के हो जी परफाइल दा या बच्चन दा एक्स्पिरेंस के रहा है जो तो अडिनाल शेर कर देने शाहिए तनुज साफ as they are very cooperative and they really do their activities of proceeding my visa and I got my study visa only the three weeks and in the last time I want to say that the Westonaison is the best institute for the students who want to go to Australia for further studies and they should talk and they should consult this institute. हेलो एबिबन मेरा नाम जस्करण सिंह है मैं फदयवाद तो बिलॉंग करनौ रहा है आज में अस्ट्रेलिया दा वीजा मिला है जिस करके मैं बहुत खुशा है मैं अपनी प्रॉफाइल रेस्टरंट ओवर्सी सो प्लाइगी ती सीगी इनारी में बहुत अची तरह गाइड क अची तरह आज हमारे साथ है रचित खतरी आज हमारे साथ है रचित खतरी जो कि दिल्ली से भिलोग करते हैं इनका वीजा लगा चैनिडा का अगर बात करें रचित की तो अपने बट है किया permettre किया रचैँ कोनी के सिर्ट थो यह हम से मिले थे किसी ने किसी के थरू तो ने कवीजा लगा सेंट लोरां्स कोलेज आड नाह। बोई थो क्या Поэтому मैं Wasser वेस्टन ओवर्सीज की सब्रीज बहुत ही अच्छी लगी जब मैंने अपनी आइल्स कंप्लेट की थी चंदिगड से तो मेरे पास कोई गाइड़न्स नी दा तो मेरे लेटिज ने बताया कि अमबाला में इनका ओफिस है देन मैं अपने परेंट्स के साथ आया हम इन से मिले इनोंने बहुत ही अच्छी तरह के से मुझे काइड किया उसके बाद इनोंने मुझे अलग-अलग तरीके से New courses बता एजोege के निडा, में मेरे लेए Best है उसके बाद इनोंने मेरा visa जल्दी से ब्लदी लगवा दिया, बहूत बहुत थेंक्यूं का तो रजित का आपसे पानी बद और शोनी बद आल सो तो रचित हो कि आप अपना करियर बनाए और मेरी आप से शर्फ एक रिक्वेस्ट है वहाँ जागे काम के चक्कर में ना पढ़के पढ़ाई के चकर में रहना और मेरी आप से कंडिशन यही दिए कि माँ आप से कोई पैसा नहीं लूगा बट कर अपना दिन लुगने राच लुगने लूगने उंते करें था नच्यू सब्सक्राइब कर घंट से अधिसटर एंसलिक यहीं आप यह सुष्सक्राइब का गट मुद?' I am so happy that I received just my Kaneda visa, here is my Kaneda visa I just received My name is Anil, I am from Karnal and recently I have got the Kaneda visa, I am so happy and I am very thankful to Malisha, Havri Balian sir and the staff of the West North because they really helped me a lot and I have really done the struggle because I have done my trial from the National Institute of Open Schooling and it is really difficult to get the visa from NIOS but I am really thankful to the staff that I got the visa My name is Jagman Bir Singh, I belong to Karnal district, I did my eyelets and score 6 bands after completing my eyelets, I go to medical centers but they did not guide me properly and one of my friends guide me to go for Western overseas and I go to Western overseas, they guide me very properly and I load my file for Australia student visa in Kangan Institute for accounting course I got my visa in 10 days and the staff of Western overseas is very cooperative and if anyone wants to go abroad they have to visit Western overseas once, this is my Australia visa I got my visa within 15 days and my course Bachelor of Information Technology, I am thankful for the services of Western overseas So, Bites, children, videos and share their experience, just 2 minutes, 2 minutes, 2 minutes and then the program is winding up, next week Western overseas is below So, the rest of these tips are available for the program Pradip Ji, I would like to go and go and do IELTS reality test 3 June 3 June, Dinh Sanivar Ji, IELTS reality test 3 June, Dinh Sanivar Ji, IELTS reality test IELTS reality test IELTS reality test 3 June, Dinh Sanivar Ji, IELTS reality test IELTS reality test IELTS reality test 3 June, Dinh Sanivar Ji, IELTS reality test 3 June, Dinh Sanivar Ji, IELTS reality test 4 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 June, Dinh Sanivar Ji, IELTS reality test 5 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 June, Dinh Sanivar Ji, IELTS reality test तो आप पे जर्मनी है, फ्रांस है, स्विजर लेंड है, और आप पोलेंड जाना चाहते हैं, पोलेंड भी आपका हो जाएगा, आप डेंगमार्क भी जा सकते हैं, आप अप अच्छी कंट्री है, वहां भी आप जा सकते हैं, हमेंसर आपकी 12 पास होने चीए, या आप होने चीए, इंग्लिस के किमिके सम स्किल्ज ठीक हो, इंटर्वी छोटा सा होता है, डेफिनिट या आपका वीज़ा हैगा, प्रदेब जी तन्वार्क जिसलिन तो अडवी शुक्रिया, ए टापिक छोटा सी का समेंदी काट है, किसे भी बच्चे दे नंबर काट ने हिचक अब रौड जड़ी स्टेडी हासल कर सकते हो, तो फिर वार्ड यूज कर रहे हैं कि जड़ा एक वीज़ा है गा, वही जिंदगी देविच तो अड़ा कोई लास्ट मुकाम नहीं है, उस तो अग्गे जिंदगी जड़ी है, यह शुरुआत हों दिये, इस तरह निया करियर कॉंसलिंग्स वेस्टनों वर्सिस मुलन दितने जितने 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 जो जाके इना दिनार अपनी सांजी जड़ी हिंदी कहल बात कर सकते हैं, शुरुआत ही कि तम तरह आपने दोस्त, एरन बीर संदून आगे देखान बात से शुकार।